यह ऐसानाम वालेकुम कैसे हैं आप लुप सर्भ इन्शालास भरियॆ से होंगे अच्छा आज मैंने बनाया है टी इसके बाद हमिला देगे यह माइसे właściनी है अपने लिहाँ सकते हैं कम यह Crash कर सकते हैं इसको अब इसे हम इसे हम अच्छी तरह फ्यूट लेंगे देखें हमने इसे अच्छी तरह फ्यूट लिया है अंडे और शकर को अब इसमें हम डाल देंगे कि हाफ टेबल इस्पून आमक डल देंगे एक टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे बेकिंग पॉर्डर और हम इसमें तकीवण चार से पांच टेबल स्पून कुकिनवाइल डाल देंगे इसे फिर फ्योंट लेंगे लेखें मैंने इस सब चीज़ों अच्छी तरह फ्योंट लिया है अब इसमें हम डालेंगे एक टेबिल स्पून वैनेला एसंस आपका अगर ज्यादा स्ट्रॉंग है तो आप कम डालिएगा अगर नहीं तो एक टेबिल स्पून डालिएगा अच्छा यह मैंने लिया है एक कप मैदा है इसे हम चान लेंगे चान पर डालेंगे देखें पूरा हमने इसमें मैदा डाल दिया है वे मिक्स करते हैं से पहले मैंने इस पैचुला से इसको मैंने मिक्स के आए बना फिर आटा ओड़ना शुरू हो जाता अब हम इससे देखें मैंने इसे अच्छी तरह फेट लिया है अब इसमें मैं डालूंगी यह चॉकलेट चिप है थोड़ी सी यह अप्शनल है अगर आपको डालना है तो डाल यह देखें सारा हमने मिक्स कर लिया इसमें अच्छा देखें मैंने यह त्रेल इलिए है इसमे ऐल लगाके और यह पेपर लगाकर रखीा आप भी पहले से इसको रेड़ि कर लिजिएगा अब इसमें मैं सारे यह बैटर डाल दूंगी देखें मैंने सारा डाल लिए इसमें इस तरह करके स्रेट करेंगे और इसमें उपर से हम थोड़ी सी ये चॉकलेट चिप डाल देंगे चॉकलेट चिप आउप्शनल है आपको अगर डालना है डालिए बना रहने दे अच्छा देखें मैंने से डाल दिया है और मैंने अवन को 200 पर मैंने गरम कर लिया है अब इसको मैं डालूँगी 30 से 25 के लिए देखें मैंने निकाल लिया है बेक हो गया यह थोड़ा इसे ठंडा कर लेंगे यह देखें मैंने इसे निकाल दिया है थोड़ा ठंडा होने दें फिर इसे हम काटेंगे इसके पीस करेंगे देखें कितना अच्छा सा केक त्यार हुआ है टी केक देखें इसे हम काट के देखत अब आपको दिखाने करें मैं काट रही हूँ थोड़ा ठंडा करके काटियेगा बहुत गराम है यह देखें कितना सॉफ्ट कितना अच्छा है यह देखें नरम भी देखें कितना नरम है आप इसे जुरूर ट्राइ किजेगा और मुझे अपने कॉमेंट में बताएगा कि में आला हाफिज